Hello students, welcome to channel sabkuchknow। आज आप लोग पढ़ेंगे क्लास एट यूपी बोर्ड का एक्सरसाइज वन का सी का बचा हुआ क्वेश्चन। इससे पहले वाले पार्ट में आप लोगों ने वन सी में क्वेश्चन नंबर फाइव तक पूरा कंप्लीट पढ़ाई किया था। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोग घर से आसानी से ऑनलाइन पढ़ाई कर सकें। देखिए, ये नए सत्र में हमने UP board class eight math को फिर से शुरू किया है चैप्टर वन से। इससे पहले हम पिछले साल वाला पूरा मतलब हमने चैप्टर वन से एटीन तक पूरा कंप्लीट कर दिया है। तो हमने चैप्टर वन से चैप्टर सिक्स तक जो कुछ क्वेश्चन छोड़ के पढ़ाया था, हमने ब्लैक बोर्ड पर भी पढ़ाया हुआ था, तो इसलिए हम चैप्टर वन से चैप-, चैप्टर सिक्स तक पूरा फिर से रिपीट करेंगे। बाकी तो हमने पूरा कोर्स कंप्लीट किया हुआ है। तो आज आप लोग देखेंगे वन सी का क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया है, सरल कीजिए। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन दिया है one upon six plus bracket में माइनस टू अपान फाइव, फिर माइनस करके फिर ब्रैकेट में दिया है माइनस टू अपान फिफ्टीन। अब इसको सॉल्व करना, हमने आप लोगों से बताया था जब भी परिमेय संख्या हो प्लस और माइनस में दिया गया हो तो पहले ऊपर नीचे माइनस होगा तो कैंसिल करेंगे, ब्रैकेट को तोड़ देते हैं और उसके बाद से लॉस लेके सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ वन अपान सिक्स ऐसे रहने देंगे, दो चिन्ह एक पास है, दोनों का गुणा करते हैं, प्लस माइनस का गुणा माइनस, यहाँ दो बट्टा पाँच लिख लेंगे। यहाँ देखिए माइनस माइनस का गुणा प्लस में दो बट्टा पंद्रह। अब देखिए अब नीचे वाले संख्याओं का लॉसा लेते हैं, छः पंद्रह और छः पाँच और पंद्रह का लॉसा तीस हो जाएगा। लॉसा आप लोग लेंगे तो छः से भाग करेंगे तीस में तो पाँच बार में कैंसिल हो जाएगा, पाँच का एक में गुणा करेंगे तो यहाँ पाँच लिखेंगे, फिर माइनस पाँच से तीस में भाग करेंगे छः बार में कटेगा, छः का दो में गुणा करेंगे तो बारह, फिर प्लस पंद्रह से तीस में भाग करेंगे दो आएगा, दो का दो में गुणा करेंगे तो चार। अब देखिए यहाँ पर दो संख्या प्लस में है एक माइनस में, तो दोनों प्लस वाले को जोड़ लेते हैं, पाँच और चार को जोड़ेंगे तो नौ और माइनस बारह और बटा में तीस। अब देखिए एक संख्या प्लस एक माइनस में हो तो घटाते हैं, चिन्ह बड़े वाले का रखते हैं, नौ बारह में बारह का चिन्ह है माइनस तो माइनस रखेंगे, बारह में से नौ घटाएंगे तो तीन और बटा में तीस। अब या तो ये आंसर लिख सकते हैं तब भी सही है, और तीन से तीस को काट सकते हैं यहाँ एक बार में और यहाँ दस बार में, तो माइनस में एक बट्टा दस हो जाएगा, ये आंसर हो सकता है और ये भी हो सकता है, ये भी दोनों सही है। तो इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सेकेंड देखते हैं इसी सिक्स का।
ये क्वेश्चन सेकेंड दिया है तीन बटा आठ माइनस, फिर ब्रैकेट में माइनस दो बटा तीन, फिर प्लस, फिर ब्रैकेट में माइनस में पाँच बटा छत्तीस। इसको भी इसी तरह सॉल्व करेंगे। तीन बटा आठ को लिख लेते हैं, माइनस माइनस का गुणा करेंगे प्लस हो जाएगा दो बटा तीन, ब्रैकेट हट जाएगा, फिर प्लस माइनस का गुणा माइनस में पाँच बटा छत्तीस। अब देखिए आठ तीन और छत्तीस का जब लॉसा लेंगे तो बहत्तर हो जाएगा। आठ से भाग करेंगे बहत्तर में तो नौ बार में ये भाग कट जाएगा, नौ का तीन में गुणा करेंगे तो हो जाएगा सत्ताईस, यहाँ प्लस तीन से बहत्तर में भाग करेंगे तो इस बार में कटेगा, चौबीस का दो में गुणा करेंगे तो अड़तालीस। अब यहाँ माइनस लिखेंगे, छत्तीस से बहत्तर में भाग करेंगे दो बार में कटेगा, दो का पाँच में गुणा करेंगे तो दस। देखिए दो संख्या प्लस में है, जोड़ लेते हैं सत्ताईस और अड़तालीस को, तो पचहत्तर और माइनस दस बटा में बहत्तर हो जाएगा। अब एक संख्या प्लस एक माइनस में है तो इसमें से इसको घटा लेंगे, चिन्ह बड़े वाले का प्लस ही रहेगा, हो जाएगा पैंसठ बटा में बहत्तर। तो हम लोग यही आंसर लिख लेंगे। अगर कटने वाला होगा ऊपर नीचे तो काट भी सकते हैं आप लोग। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन जो कि Exercise 1c का लास्ट क्वेश्चन है, इसको देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन दिया है, निम्नांकित में से कौन-कौन से कथन सत्य हैं। इसमें चार क्वेश्चन दिए हुए हैं, इसमें बताना है कौन सा सत्य है कौन सा असत्य है। मतलब केवल सत्य पूछा है तो कौन सत्य है उसी को बताना है। तो हमको क्या करना है बताने के लिए हम लोग रफ पर सॉल्व करेंगे और फेयर वाले कॉपी पर हम लोग बस टिक लगा देंगे या सत्य असत्य लिखेंगे। तो देखिए पहला वाला है तो हम लोग देखते हैं, पहले वाले को हल करके हम लोग देख लेते हैं कि कौन सा हमारा सत्य है कि असत्य। देखिए कह रहा है दो बट्टा पाँच में, दो बट्टा पाँच में से इसको घटाना है, घटाना है किसको, माइनस दो बट्टा पाँच को। तो कह रहा है कि जब इसको घटाएंगे तो शेषफल शून्य होता है, घटाने पर क्या जीरो मिलता है कि नहीं वही देखते हैं हम लोग। तो सॉल्व करते हैं, दो बट्टा पाँच माइनस माइनस का गुणा प्लस, फिर से दो बट्टा पाँच। अब इसको जब सॉल्व करेंगे हम लोग लॉस लेके, तो लॉस जब नीचे संख्या समान है दोनों तो पाँच ही लॉस होगा, तो दो और दो चार हो जाएगा। डायरेक्ट हमने लिखा है जब नीचे का संख्या बराबर हो तो ऊपर का जोड़ लेंगे, बस चार बट्टा पाँच। तो हमारा आंसर जो आया ये आया चार बट्टा चार बट्टा में पाँच, जबकि कहाँ है शून्य। तो हम लोग क्या लिखेंगे, ये हो जाएगा क्या असत्य, क्योंकि आंसर दूसरा आ रहा है, ये शून्य कहाँ है। हमको इसमें केवल बताना है कौन सा सत्य होगा। ये रफ पर आप लोग चेक करते जाएंगे ऐसे सॉल्व करके। फिर देखिए सेकेंड क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें देखिए दिया है माइनस में दो बटा सात, फिर से माइनस में तीन बटा सात यहाँ, और यहाँ माइनस तीन बटा सात और माइनस ब्रैकेट में माइनस में दो बटा सात। सॉल्व करके चेक करते हैं तो देखिए इसका मतलब बीच में बराबर है तो क्या हुआ, इधर और उधर दोनों तरफ बराबर आएगा तो सत्य है, अगर बराबर नहीं आएगा तो असत्य हो जाएगा। तो देखिए प्लस माइनस का गुणा करेंगे, माइनस में दो बटा सात, यहाँ माइनस में तीन बटा सात, यहाँ माइनस में तीन बटा सात है, माइनस माइनस का गुणा प्लस में दो बटा सात है। देखिए नीचे का जब संख्या समान है तो दोनों माइनस माइनस में है तो क्या करते हैं, दो माइनस हो तो माइनस लगा के जोड़ लेते हैं, तो माइनस में पाँच बटा सात हुआ इधर, और इधर सात सात है तो वही माइनस तीन में से प्लस दो घटाएंगे तो माइनस एक बटा सात, इधर माइनस पाँच बटा सात, इधर माइनस एक बटा सात आया। इसका मतलब क्या हुआ, ये सेकेंड वाला भी असत्य है, मतलब सही नहीं है। अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग देखते हैं थर्ड वाले को। यहाँ पर हम लोग सॉल्व करके देख लेते हैं थर्ड वाले को। देखिए थर्ड हमारा ये क्वेश्चन है, माइनस में तीन बटा चार, फिर माइनस माइनस में सात बटा चार और बड़ा का चिन्ह है एक बटा चार, ये भी ब्रैकेट में। देखिए जब सॉल्व करेंगे प्लस माइनस का गुणा माइनस में तीन बटा चार, यहाँ माइनस माइनस का गुणा प्लस में सात बटा चार, और ये छोटे बड़े का चिन्ह है, और यहाँ एक बटा चार। इसका मतलब क्या हुआ, ये दो मुंह वाला जिधर होगा वो संख्या बड़ा माना जाता है, एक मुंह जिधर होगा छोटा। तो हम लोग देखेंगे इधर और इधर में अगर ये बड़ा है ये छोटा है तो सही है, क्योंकि ऐसे ही दिया है, इधर का बड़ा होना चाहिए इधर का छोटा। सॉल्व करते हैं, जब ऐसे नीचे संख्या बराबर हो तो लौसा चार होगा, सात में से तीन को घटाएंगे तो चार आएगा, चार में चार से भाग कर देंगे एक आया, एक बड़ा होगा एक बटा चार से। देखिए अब ये एक का चार भाग हो गया और ये एक ही है, मतलब ये बड़ा है और यहाँ दिया भी है, ये बड़ा है ये छोटा है, मतलब ये वाला थर्ड वाला क्या हुआ, इसको आप लोग लिखेंगे सत्य। आंसर में केवल ये दिया होगा मतलब सत्य है। थर्ड वाला फाइव नंबर वाला हम लोग देखते हैं सॉल्व करके क्या होता है। Five number sorry four number वाला हमको देखना है सत्य है कि क्या है, तो हम लोग फोर्थ नंबर देखते हैं।
यहाँ दिया है माइनस पाँच, ऐसे छोटे बड़े वाला चिन्ह है, फिर ये ब्रैकेट, फिर ब्रैकेट में माइनस बारह बटा सात और फिर माइनस में आठ बटा में सात। तो देखिए हम लोग सॉल्व करते हैं, जब ये माइनस पाँच को दिया है कि ये माइनस पाँच छोटा है और इधर का संख्या बड़ा है, इसका मतलब ये हुआ इसी तरह आना चाहिए। तो यहाँ प्लस माइनस है, प्लस माइनस का जब गुणा करेंगे तो माइनस में बारह बटा सात और इधर माइनस में आठ बटा सात, ये ऐसे लिखेंगे, माइनस पाँच छोटा है, इससे सॉल्व करते हैं लॉस सात हो जाएगा, दोनों संख्या माइनस में है, बारह और आठ जोड़ेंगे तो माइनस में बीस हो जाएगा, तो माइनस में बीस बटा सात। अब देखिए ये संख्या बड़ा है कि ये आप लोग जानते हैं माइनस में जो संख्या ज़्यादा होता है वही कम होता है और जो कम होता है वो ज़्यादा होता है। बीस बटा सात का मतलब क्या हुआ, अगर बीस में हम लोग सात से भाग कर दें या अगर ऐसे देखना हो तो सबसे इजी देखिए आप लोगों के लिए क्या होता है, इसके नीचे सात नहीं है, इसके नीचे सात हमको इधर भी सात लाना होगा, तो क्या करेंगे सात लाने के लिए, देखिए ऊपर भी इसमें सात से गुणा, नीचे भी सात से करेंगे, तो नीचे इसके सात हो गया और इधर सात, और ये ऐसे ही रहने देंगे, माइनस में बीस बटा सात, नीचे का हमने बराबर किया, इधर सात लिखेंगे तो ऊपर भी सात का गुणा होगा, सात का पाँच में करेंगे तो माइनस में पैंतीस बटा सात और ये माइनस में बीस बटा सात। तो देखिए नीचे का जब बराबर हो गया तो ऊपर का देखते हैं कौन बड़ा है, हमने बताया था माइनस में जो कम होता है वो बड़ा, जो ज़्यादा होता है वो छोटा होता है, तो माइनस बीस बड़ा है, बड़े के तरफ ये लगा हुआ है तो मतलब ये भी क्या है, सत्य है। तो ऊपर का दो असत्य और नीचे का दोनों सत्य है। इस तरह से एक्सरसाइज को सॉल्व कर लेना है। वन का सी आज पूरा कंप्लीट होता है, हमको रिपीट कर रहे हैं ये चैप्टर वन से चैप्टर सिक्स तक केवल। तो आप लोग यहाँ से डिटेल में देख सकते हैं, हमने पहले भी पढ़ाया हुआ है वन का ए, वन का बी, वन का सी, तो उसमें हमने व्हाइट बोर्ड में कम ब्लैक बोर्ड पर ज़्यादा पढ़ाया हुआ था, इसलिए हम वन से सिक्स तक रिपीट करेंगे। सेवन से हमने डिटेल में ऐसे ही व्हाइट बोर्ड पर पढ़ाया हुआ है। तो आज ये एक्सरसाइज कंप्लीट होता है, अगले पार्ट में आप लोग वन का डी देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही।